प्रहान मंतिरी नरेंद्र मोधी को आख दिखाने के लिए उन्होंने फिर से PM मेटेरियल नितीज कुमार को बताया था जी और ये भी कहीना कहीं भाजपा को ओपेन चैलेंज कर दिया कि अब आपको बेचेनी होनी चाहिए क्योंकि हमारे पास PM कैंडिडेट है और नितीज कुमार को लेकर आप नितीज की कुर्सी चीना चाहते हैं आप बिहार में अपनी सरकार अपनी नमपर बनाया चाहते हैं नितीज को कम जोड़ करके हम आपकी कुर्सी हीला देंगे नितीज के आते ही माजी और उपन गुस्वाहा दोनों इतने बेच्वेन हो गए थे बयानों के सिंखला आप देख लिए लगतार नितीज के खिलाफ बयान देना बिहार में मौझूदा जो खास्तर पे तंतर था उस वक्त खास्तर पुलीशिया तंतर उसके चलते क्राइम रे ही थे तो वह बहुत तरस जिसा मच सकते हैं कि किस तरीके से भाजपा ने अलग लग सीटों पर कमजोड किया हुँ तुनाओं के बाद तुरंत एक ट्वीट करके जहां भाजपा रिकवरी मोड में चली गई डैमेज बहुत तगड़ा हुए बाजपा का कंट्रोल में भाज कर रहे थे दोस्ट दुस्मन सब लेकिन इतनी हर्वडी उपनकुस्वहा को उन्होंने चक्रव्यू तूटने से कंपेर कर दिया और यह कह दिया कि यह चक्रव्यू तूट गया है यह आने वाज समय के लिए एक नाजीर पेस करेगा यह साबित करता है कि आप दोस्त नहीं इराजीती नितीश किस आसपास घूंती रही वहीं भाजपा से अलग होते हैं editing नितीश कुमार से बिल्कुल ही अलग हो गए थे उपेनकुस्वहार भाजपास से गटबंधन करके केंदर में मंतरी तक बने हुए थे और केंदर मंतरी से उन्होंने इस्टीफा दिया था 2018 मे क्यों दिया था आपको पता है आपको याद होगा उपेंद कुस्वाहा इतने नाराज हुए और उन्हें सोचल मीडिया का रुख करके नाम बिना लिये हुए सीधे तोर पर हमला कर दिया संजेज असवाल पर और वो पलिस्थिती ऐसी बन गई कि लगा कि उस लॉकडाउन में प्रत्यारों पितना चला कि अंततह सम्राज चौधरी भाजपा की तरफ से आगे आते हैं जो कि इसी बिरादरी से आते हैं और भाजपा उन्हें आगे करती है और रिशारा करती है कहीं ना कहीं कि वह उपेंद कुस्वाहा को रत्ती भर भी भाव नहीं देती इस दौरान उ वो जदियू के महत्वपूर्ण पदों पर आ गए जी जी आर्सीपी सिंग की दिरे दिरे छुटी होगी का लंतर में इस पार्टी से जो उन्होंने पावर को प्रेक्टिस किया राष्ट्रे अध्यक्ष के तौर पर और नितिश के रडार पर चले गए नितिश कुमार से ने उन्हें छट दिया फिर वो केंद्रिय मंत्री बन कर रहे गए और अतना सीमित हो गया कि हो सकता है कि अब राजसभा भी जाने के पर आपता जाए उनके यानि इस पार्टी में अब ललन सिंग और उपिन कुस्वा के कौद्ध बहुत बड़ा होगे